Hello class 10th students, arithmetic progression के फोर्थ एक्सरसाइज के थर्ड क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में कह रहा है a ladder has rungs 25 centimetre apart, the rungs decrease uniformly in the length from 45 centimetre at the bottom to 25 centimetre at the top. If the top and the bottom rungs are two one by two metre apart, what is the length of the wood required to required for the rungs. ठीक है, देखिए आपके पास ऐसे एक लैडर है, ये जो है वो रंग्स हैं, मतलब जिस पे पैर रखा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन बोला है कि ये जो दो रंग्स हैं ना वो आपस में 25 सेंटीमीटर के गैप पे हैं। ये दोनों के बीच का जो गैप है वो कितने का है, 25 सेंटीमीटर का है। और जो आखिरी, जो पहला वाला रंग है और जो आखिरी वाला रंग है, उन दोनों के बीच का जो गैप है वो two one by two metre का है। ठीक है, देखिएगा टोटल गैप कितना है, टोटल गैप बहुत ध्यान से बताइएगा, टोटल गैप जो है, टोटल गैप जो है वो एक्चुअली में two one by two metre का है, या फिर मैं कहूँ 250 सेंटीमीटर का है। सेंटीमीटर में तो कन्वर्ट कर ही लेंगे आप लोग। टोटल गैप जो है वो 250 सेंटीमीटर का है और एक गैप 25 सेंटीमीटर का है, तो ऐसे कितने गैप होंगे बताइए। टोटल गैप जो है वो 250 सेंटीमीटर का है और एक गैप जो है 25 सेंटीमीटर का है, तो टोटल गैप को पता करने के लिए हम लोग 25 से डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएंगे 10। ठीक है, 10 गैप्स होंगे। ठीक, मतलब आ, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एक गैप हुआ, यहाँ पे दो गैप हुआ, यहाँ पे तीन गैप होगा, यहाँ पे चार होगा, यहाँ पे पाँच होगा, यहाँ पे छः होगा, यहाँ पे सात होगा, यहाँ पे आठ होगा, यहाँ पे नौ होगा, फिर दसवां गैप होगा। टोटल 10 गैप है। ठीक है, इसे नोट कर लीजिएगा आप लोग वीडियो रिवाइंड करके। मैं कह रहा हूँ कितने रंग्स होंगे, then then number of rungs. ठीक है, 10 गैप हैं यहाँ पे, जैसे एक रंग है, यहाँ पे दो रंग है, यहाँ पे तीसरा रंग है, यहाँ पे पता नहीं कौन सा रंग है मुझे नहीं पता, लेकिन कितने रंग, रंग्स होंगे अगर 10 गैप है तो। देखिए समझ जाइएगा आप, कोई टेंशन लेने की बात, बात नहीं है। इतने में पहले देखते हैं कितने रंग्स हैं। कितने रंग्स हैं, 1 2 3 रंग्स हैं, और गैप कितने हैं, 2 हैं, तो 2 गैप पे 3 रंग्स हैं, तो 10 गैप पे कितने होंगे, एक ज़्यादा होंगे ना, तो 11 रंग्स होंगे। याद रखिएगा, 2 गैप पे 3 रंग्स थे, 1 2 3, 2 गैप पे, तो टोटल गैप तो 10 थे, अभी हम लोगों ने काउंट किया, तो टोटल रंग्स कितने हो जाएंगे, 11 हो जाएंगे। ये मालूम चल चुका है कि कितनी ऐसे रंग्स हैं, 11 रंग्स हैं। कितने रंग्स हैं, 11 रंग्स हैं। ठीक है, 11 रंग्स हैं, जिसमें पहला वाला रंग जो है वो 45 सेंटीमीटर का है और आखिरी वाला रंग जो है वो 25 सेंटीमीटर का है। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ, मुझे फर्स्ट टर्म यानी एक पता है 45 सेंटीमीटर और लास्ट टर्म यानी 25 सेंटीमीटर मुझे ये भी पता है।
फर्स्ट टर्म 45 सेंटीमीटर और लास्ट टर्म 25 सेंटीमीटर। तो एपी में अगर फर्स्ट और लास्ट टर्म पता हो तो सम तो निकाला जा सकता है। सम का फॉर्मूला क्या होता है, N by two, N by two A plus L होता है अगर लास्ट टर्म पता हो तो। तो एन के जगह तो मैं इलेवन रख सकता हूँ, तो इलेवन बाई टू, ए की जगह मैं क्या रखूँगा, ए की वैल्यू फोर्टी फाइव थी और एल की वैल्यू क्या थी ट्वेंटी फाइव, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, eleven by two multiply by seventy आ जाएगा। टू से ये थर्टी फाइव बार में कट जाएगा और जब मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन से तो आपका आंसर आएगा थ्री एट फाइव सेंटीमीटर। क्वेश्चन बोला था ना कि टोटल लेंथ निकालिए, मतलब इन सारे रंग्स को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो मैंने सम निकाला, ठीक है, सम निकाला तो कितना आया थ्री एटी फाइव आया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा ये क्वेश्चन, बहुत ही ईजी था। बस आपको ये देखना होगा कि यहाँ पे कैसे इलेवन रंग्स होंगे जबकि गैप दस ही है, तो ठीक है, हो सकता है इसमें डाउट हो आपका, डाउट होगा तो बताइएगा, फिर से नया वीडियो बनाया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया तो लाइक ज़रूर करिएगा क्योंकि बहुत ही ईजिली मैंने समझाया है, कोशिश किया है मैंने बहुत ही आसान भाषा में इसे समझाने की। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।